Jdskitchen channel में आप सभी स्नेहीजनों का हार्दिक स्वागत करता हूं। देवियों और सज्जनों, आज हम दक्षिण भारत की परंपरागत मिठाई Mysore pak बनाएंगे, जो बेसन, शक्कर और ढेर सारा घी डालकर बनाई जाती है। इस डबल कलर के Mysore pak में इलायची की फ्लेवर है, सॉफ्ट है, दिखने में सुंदर है और इसको खाते ही आपके मुंह में मेल्ट हो जाएगा। इस रेसिपी को बनाने से पहले आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मेरी नई रेसिपी की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें, कमेंट्स ज़रूर करें। तो चलिए कुछ मीठा हो जाए, Mysore pak हो जाए। तो सबसे पहले 1 कप बेसन लेंगे, करीब 150 ग्राम चने का आटा लेंगे। ये आधा कप बेसन दो बार। अब इस बेसन में डालेंगे 1.5 टेबलस्पून गुनगुना गर्म दूध और दूध के साथ साथ डालेंगे 2 टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल। ऑयल को डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे और हल्के हाथों से दबाकर करीब आधे घंटे के लिए साइड में रख देंगे। और आधे घंटे के बाद इस बेसन को, जिसमें हमने तेल और दूध मिलाकर रखा था, उसे छान लेंगे। देखिए, छानने के बाद हमारा बेसन हल्का सा दानेदार हो गया है। इसे हम साइड में रख देंगे। ये 1 कप शक्कर है। करीब 200 ग्राम शक्कर में आधा कप पानी मिलाकर उसकी चाशनी बना लेंगे। हमें एक तार की चाशनी बनानी है। अगर हमारी चाशनी जल्दी फैलती नहीं है तो समझिए एक तार की चाशनी बन गई। अब इस चाशनी में डालेंगे बेसन। बेसन को डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। आँच को धीमी रखेंगे और बिना रुके चलाते रहेंगे। हमने दूसरे गैस पर 1 कप देसी घी और 1 कप रिफाइंड ऑयल को गर्म करने के लिए रख दिया है। करीब 3-4 मिनट के बाद इसमें हम गर्मा गर्म घी और तेल का मिश्रण डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। मैंने राइस ब्राइन ऑयल लिया है क्योंकि इस ऑयल में किसी भी तरह की स्मेल नहीं होती। आप चाहो तो वनस्पति घी का इस्तेमाल कर सकते हो। बेसन से डबल देसी घी या ऑयल लगेगा। हमारा ऑयल अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए।
इस मिश्रण को चलाते रहना ज़रूरी है। कढ़ाई की साइड में मिश्रण चिपका ना रहे, इस बात का ध्यान रखें। ये ऑरेंज फूड कलर है जो ऑप्शनल है, आप चाहो तो अवॉइड कर सकते हो। कलर को डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। इस Mysore pak को बनाते वक्त किसी की मदद ज़रूर लें। आप देख सकते हैं हम घी डालते जाते हैं और घी एब्जॉर्ब होते जाता है। घी अच्छी तरह से गर्म होगा तो ही बुलबुले उठेंगे। थोड़ा थोड़ा घी डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। हम एक साथ में घी नहीं डालेंगे। हमारा Mysore pak का मिश्रण तैयार है। अब इसमें घी एब्जॉर्ब नहीं होगा। और फ्लेवर के लिए डालेंगे 8-10 हरी इलायची के दाने, जिनको हमने क्रश कर लिया है, उसे डालेंगे और मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। इस मिश्रण को हम एक टीन में डालेंगे और ठंडा कर लेंगे। करीब 10-15 मिनट के बाद Mysore pak को मन चाहे शेप में काट लेंगे। जब ये थोड़ा गर्म हो तभी काट लेंगे। अब इसे करीब 3-4 घंटे के लिए अपने ही गर्मी में पकने के लिए छोड़ देंगे। और 4 घंटे के बाद हमारा delicious sweet and soft Mysore pak तैयार है। देवियों और सज्जनों, आप इस Mysore pak को जरूर ट्राई करें और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर करें। आप स्वस्थ रहे, मस्त रहे, तंदुरुस्त रहे। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। इसी कामना के साथ फिर मिलेंगे कुछ ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक मुझे आज्ञा दे। धन्यवाद। नमस्कार।